नमस्कार, मैं यशवर्ध स्वागत करता हूं आपका अभय न्यूज 24 दिसंबर शुक्रवार शाम के बुलेटिन में। आइए देखते हैं आज दिन भर की प्रमुख खबरें।
इस बुलेटिन के प्रायोजक हैं आर के निवास बाय are के डेवलपर्स। शानदार घर खरीदें अब अपने बजट में।
शहर में बगैर लाइसेंस और दस्तावेज के एसिड और पॉइजन बेचा जा रहा है। शुक्रवार को प्रशासनिक अधिकारियों की टीम ने जब ढाबा रोड पर स्थित गोल्डन केमिकल पर छापा मारा तो भारी मात्रा में एसिड और पॉइजन मिला। विक्रेता के पास ना तो लाइसेंस था, ना ही खरीदी बिक्री का रिकॉर्ड। मौके से 6000 लीटर से ज्यादा एसिड बरामद किया गया है। दरअसल एसडीएम संजीव साहू और ड्रग इंस्पेक्टर धर्मराज सिंह कुशवाहा के नेतृत्व में टीम गोल्डन केमिकल पर दबिश देने पहुंची थी। ढाबा रोड जैसी घनी बस्ती में 6000 लीटर से ज्यादा HCl acid बगैर लाइसेंस के संग्रहित करके रखा गया था। इसी तरह पॉइजन वाली सामग्री का भंडारण भी था। दुकान से ही पता चला कि इससे ज्यादा स्टोर कोयला फाटक और मक्सी रोड स्थित गोदाम में पड़ा है। प्रशासनिक टीम वहां भी पहुंची और दोनों स्टोर और दुकान सील कर दी। एसडीएम संजीव साहू ने बताया कि गोल्डन केमिकल के संचालक के पास लाइसेंस नहीं था, वह बगैर लाइसेंस ही एसिड और पॉइजन बेच रहे थे। इतना ही नहीं, उन्होंने बड़ी मात्रा में इन सामग्रियों को स्टोरेज कर रखा था। दुकान और गोदाम में सुरक्षा इंतजाम भी पूरे नहीं थे। ऐसे में गोदाम और दुकान सील कर दिए गए। ड्रग इंस्पेक्टर धर्मराज सिंह कुशवाहा ने बताया, एसिड और पॉइजन सामग्री बेचने के लिए लाइसेंस जरूरी है। फिलहाल संचालक लाइसेंस नहीं दिखा सके हैं। अभी दुकान और गोदाम सील किए हैं, जांच जारी है। संचालक से लाइसेंस मांगा है, सुरक्षा के इंतजाम नहीं मिले हैं।
और ढाबा रोड पे एक गोल्डन केमिकल करके दुकान है। सूचना मिली थी कि इनके द्वारा जो है बिना लाइसेंस के जो पॉइजनस आइटम होते हैं उनका विक्रय किया जा रहा है। तो उसी के तहत ये आज ढाबा रोड स्थित इनकी दुकान, कोयला फाटक स्थित गोदाम और ये मक्सी रोड स्थित गोदाम पे आज कार्रवाई की है। यहाँ लगभग 6000 लीटर hydrochloride acid, zinc phosphate और ऑक्जेलिक एसिड और इस तरह के अन्य जो टॉक्सिक आइटम होते हैं जो कि केवल लाइसेंस होल्डर ही विक्रय कर सकते हैं, इनके यहाँ ये काफ़ी मात्रा में मिले हैं। तो फिलहाल हम जो है इनको अभी तीनों जगह जो है सील करके और फिर इस पर आगे कार्रवाई करेंगे। हाँ, बिल्कुल टॉक्सिक आइटम है और इनको केवल लाइसेंसधारी ही विक्रय कर सकते हैं और बड़े सावधानी पूर्वक इनको विक्रय किया जाना होता है। सल्फास भी जैसे उसमें मिला हुआ है, तो अब उसमें जो भी अधिनियम के अंतर्गत होगा उसमें विधिवत फिर कार्रवाई होगी।
जैसे पॉइजन और एसिड जो लाइसेंस है उसको लेके की गई है, जिसमें सारे प्रकार के एसिड्स हैं, कैटेगरी है और पॉइजन्स हैं, जिसमें जिंक सल्फाइड एल्युमिनियम फॉस्फाइड और ये सब के पॉइजन है। चूहे मार दवा भी एक सल्फास, ये भी सल्फास में जो केमिकल रहता है वो जिंक फॉस्फाइड रहता है, इसको खाने से मृत्यु हो जाती है। इसी को लेके कार्रवाई की गई है। इनके यहाँ पे हमने कार्रवाई की है। यहाँ पे इन्होंने कोई दस्तावेज नहीं दिखाए, ना तो क्रय के ना विक्रय के, किसको बेच रहे हैं, विक्रय संबंध दस्तावेज कोई नहीं दिखाए। प्रथम दृष्टया इनकी तीनों फर्में से मतलब एक तो इनकी दुकान और दो गोडाउन, तीनों को संयुक्त टीम द्वारा अभी तो सील बंद कर दिए गए। आगे इनको नोटिस देके आगे कार्रवाई जिला प्रशासन द्वारा की जाएगी।
श्री mahakaleshwar मंदिर में गड़बड़ी थमने का नाम नहीं ले रही। प्रोटोकॉल के भस्मारती पास बेचने का मामला अभी शांत हुआ ही नहीं था कि अब प्रोटोकॉल रसीद में गड़बड़ी सामने आई है। प्रोटोकॉल दर्शन के लिए जारी होने वाली 100 रुपए की रसीद 250 रुपए में बेचने का मामला खुद मंदिर प्रशासक ने पकड़ा है। इससे मंदिर की पूरी व्यवस्था पर सवाल खड़े हो गए हैं। दरअसल महाकाल मंदिर में प्रोटोकॉल से दर्शन करने के लिए 100 रुपए के शुल्क का निर्धारण मंदिर प्रबंध समिति ने किया है। इसके तहत रोजाना 3000 से ज्यादा लोग दर्शन करते हैं। प्रोटोकॉल की इसी रसीद को कतिपय लोग 250 रुपए में बेच रहे हैं। ऐसा ही एक मामला शुक्रवार को उस वक्त सामने आया जब प्रशासक गणेश कुमार धाकड़ जांच करने के लिए निकले। उन्होंने 100 रुपए की रसीद लेकर दर्शन कर रहे कुछ लोगों से बात की तो उन्हें बताया गया कि यह रसीद 250 रुपए में उन्हें बेच दी गई है। संबंधित नाबालिग का पता भी श्रद्धालु ने दिया। प्रशासक ने नाबालिग को पुलिस के हवाले किया है। जांच में रैकेट सामने आने की उम्मीद है। प्रोटोकॉल की रसीद सामान्य श्रद्धालुओं के पास मिलना ही अपने आप में मंदिर की व्यवस्था पर सवाल खड़ा करता है। प्रोटोकॉल किसके लिए जारी किया गया और रसीद किसने ली, यह रसीद सामान्य श्रद्धालुओं तक कैसे पहुंची?
प्रातःकालीन मेरे द्वारा अचानक मंदिर परिसर का सभा मंडप और मंदिर के कैंपस का निरीक्षण किया जा रहा था, इंस्पेक्शन कर रहा था मैं। तो उस दौरान ये ज्ञात हुआ कि एक व्यक्ति को मैंने पकड़ा और वो कुछ श्रद्धालुओं को लेकर आ रहा था। तो श्रद्धालुओं से मैंने विनम्रतापूर्वक पूछा रसीद कितने की क्या है, कैसे, कहाँ से कटाई। तो उस व्यक्ति ने बताया, उन्होंने श्रद्धालुओं ने बताया कि साहब इन्होंने प्रति रसीद हमसे 250 रुपये दे दी है। जब मैंने रसीद को देखा तो वो प्रति रसीद 100 रुपये की थी। तो जैसे ही मुझे ज्ञात किया तो मैंने पूछा आप कहाँ, कैसे, क्या है, तो वो कुछ बता नहीं पाया। और उसके बाद तत्काल मैंने उसको अपने स्टाफ को बोल के, सिक्योरिटी स्टाफ को बोल के पुलिस के हवाले कर दिया। और उसके ऊपर मैंने बोला कि तत्कालीन उस व्यक्ति के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए।
कोरोना के बढ़ते केस के बाद ujjain में मास्क अनिवार्य कर दिया गया है। मास्क नहीं लगाने पर 200 रुपए का फाइन किया जाएगा। उल्लंघन करने पर धारा 188 की कार्रवाई भी होगी। कलेक्टर आशीष सिंह ने शुक्रवार को धारा 144 के तहत मास्क की अनिवार्यता का आदेश जारी किया। मास्क नहीं लगाने वाले पर 200 रुपए का स्पॉट फाइन करने का आदेश भी दिया गया। कलेक्टर ने कहा कि वैक्सीनेशन, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हर हाल में कराया जाएगा। वैक्सीनेशन पर हमारा पूरा फोकस है। प्रमुख चौराहों पर अब स्पॉट फाइन किया जाएगा।
देखिए, कोरोना के जो बढ़ते हुए केसेज हैं, ओमिक्रॉन वेरिएंट है, उससे बचने के लिए जो नाइट कर्फ्यू तो किया ही गया है, इसके अलावा दो ही प्रमुख चीज़ें हैं जिनसे हम लोग बचाव कर सकते हैं। पहला वैक्सीनेशन है, जिसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं सेकेंड डोज के लिए। दूसरा मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग है। आज धारा 144 के तहत आदेश निकाल कर 200 रुपये का स्पॉट फाइन भी जो हम लोगों ने निर्धारित किया है और चालान भी काटा जाएगा। अगर आवश्यकता पड़ी तो 188 में हम लोग प्रकरण भी दर्ज कराएंगे, लेकिन इस पर सख्ती हम लोग अगले 1-2 दिनों में और ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं। और प्रमुख जो चौराहे हैं और जो प्रमुख स्थल हैं, एक बार पुलिस के साथ बैठकर हम लोग उसकी प्लानिंग करेंगे और बड़े पैमाने पर हम लोग मास्क की चेकिंग कर सकें, जिससे कि ज़्यादातर लोग मास्क लगा के ही निकलें, ऐसा हम लोग करेंगे। हम आपके माध्यम से ये सबसे अपील भी हम लोग करना चाहते हैं कि हमें इन सब चीज़ों को करने की आवश्यकता ना पड़े तो और भी अच्छा है। अगर लोग स्वयं जागरूक हो जाएं और जैसे केसेस बढ़ रहे हैं उनको देखते हुए स्वयं ही मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का उपयोग करने लगे, जिससे कि हमें इस प्रकार की कार्रवाइयाँ करने की आवश्यकता ही ना पड़े।
कब से चालू होगा सर मास्क?
कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच प्रशासन का पूरा जोर वैक्सीनेशन पर है। अभी भी जिले के 48,000 लोगों ने सेकेंड डोज नहीं लगवाया है। अकेले इनमें से 28,000 ujjain शहर के हैं। अब प्रशासन रोजाना महाअभियान चलाएगा। जोन में 28 मोबाइल टीमें तैयार की जाएगी। चौराहों पर भी टीम बढ़ाई जाएगी। कलेक्टर आशीष सिंह ने बताया कि प्रशासन का पूरा फोकस वैक्सीनेशन पर है। खासकर उन लोगों के वैक्सीनेशन पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है जिनका सेकेंड डोज ड्यू हो गया है।
ujjain शहर के जितनी भी पूरी नगर निगम की टीम, महिला बाल विकास की टीम और चिकित्सा विभाग की टीम को बुलाया गया था। वर्तमान में हम ये देखते हैं कि पूरे ज़िले में लगभग 48,000 लोग ऐसे ड्यू हैं जो फर्स्ट डोज लगवाने के बाद सेकंड डोज के लिए पात्र हो गए हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक अपनी डोज सेकंड नहीं लगवाई है। उस 48,000 में से 28,000 जो बहुत बड़ा आंकड़ा है वो मात्र शहर का है। इसलिए सभी को हम लोगों ने आज बुलाया था और उसमें 2-3 प्रमुख ये फैसले लिए गए हैं कि प्रत्येक जोन में अभी तक एक मोबाइल टीम होती थी, हम लोग उसको बढ़ाकर 3 प्रति जोन कर रहे हैं। तो लगभग 18 मोबाइल टीम जो है पूरे शहर भर में डेली काम करेंगी। दूसरा, जो चौराहों पे हम लोग चेकिंग करके भी वैक्सीनेशन लगा रहे थे, इनकी टीमों को भी बढ़ाया जाएगा। हम लोग कुछ चौराहों की संख्या भी बढ़ाएंगे और प्रमुख चौराहों पर एक के बजाय 2 टीमें भी हम लोग लगाएंगे, जिससे कि ज़्यादा संख्या में लोग वहाँ पर हम लोग चेक कर सके और उनका वैक्सीनेशन करा सके। इसके साथ साथ अभी तक जो महाअभियान में ही थोड़ी संख्या ज़्यादा होती थी, जो हम लोगों का ध्यान रहता था, उसको हटा के अब अगले 7-8 दिनों तक डेली हम लोग महाअभियान के तर्ज पे ही वैक्सीनेशन करेंगे, जिससे कि अगले 6-7 दिनों में शहर में जो ड्यूज़ की संख्या है वो ज़ीरो करी जा सके।
ईसाई समुदाय के सबसे बड़े पर्व क्रिसमस की खुशियां शुरू हो गई है। ये खुशी तब दोगुनी हो जाएगी जब आज मध्यरात्रि प्रभु यीशु जन्मेंगे। प्रेम और सौहार्द के प्रतीक प्रभु यीशु की जन्म की तैयारियां कैथोलिक चर्च और मसीही मंदिर में पूरे जोर शोर से हो रही है। क्रिसमस के लिए चर्च पर रंग बिरंगी रोशनी की गई है। प्रभु यीशु के जन्म पर चर्च में विशेष प्रार्थना सभा होगी। धर्म विधियों के बाद पल्ली पुरोहित जुलूस के रूप में बालक यीशु की मूर्ति को परिसर में लाएंगे। परिसर में पवित्र अग्नि की परिक्रमा के बाद मूर्ति को चर्च में ले जाया जाएगा। इसके बाद केक काटा जाएगा और एक दूसरे को बधाई देने का सिलसिला चलेगा। मसीही मंदिर में 25 दिसंबर को मेला लगेगा। महावीर बाग कॉलोनी में स्ट्रीट डॉग्स का मरना जारी है। पिछले 4 दिन में अब तक 9 कुत्तों की मौत हो गई। शुक्रवार को भी एक कुत्ते ने दम तोड़ दिया, जबकि एक की हालत खराब है। अब तक 3 मृत कुत्तों का पोस्टमार्टम किया गया है। हालांकि अभी तक पीएम रिपोर्ट नहीं आई है कि कुत्तों की मौत क्यों हुई। खाचरोद में सिंचित जमीन को असिंचित बताकर खरीदी बिक्री कर स्टाम्प ड्यूटी की चोरी की जा रही है। राजस्व अधिकारियों ने जांच में ऐसे 20 मामले पकड़े हैं। इनमें से 4 लोगों के खिलाफ उप पंजीयक रामकृष्ण सोनकेसरिया ने एफआईआर दर्ज करवाई है। दरअसल कलेक्टर आशीष सिंह ने स्टाम्प ड्यूटी की चोरी होने की आशंका में असिंचित जमीन के सौदों की जांच करने का आदेश दिया था। उप पंजीयक कार्यालय को खाचरोद में 22 मामले संदिग्ध मिले थे। राजस्व विभाग के अमले ने अब जांच की तो इसमें 20 में गड़बड़ी मिली। इनमें से 2 प्रकरण में 4 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया है। पहला मामला ग्राम नटवासला की जमीन का निकला। हातोद की रहने वाली अन्नपूर्णा बाई ने नरेंद्र परमार से जमीन का सौदा किया था। अन्नपूर्णा बाई ने 1.34 हेक्टेयर सिंचित जमीन असिंचित बताकर बेची थी। इस तरह क्रेता एवं विक्रेता ने 30,552 रुपए की स्टाम्प ड्यूटी की चोरी की। दूसरा मामला ग्राम मड़ावदी का है। यहाँ रहने वाले पन्नालाल दर्जी ने 0.57 हेक्टेयर जमीन का सौदा मड़ावरी की फरीदा बी से किया था। दोनों पक्षों ने जमीन असिंचित बताई थी। इस मामले में 34,546 रुपए की स्टाम्प ड्यूटी की चोरी की गई। दोनों पक्षों के चारों लोगों के खिलाफ उप पंजीयक ने एफआईआर दर्ज कराई है। उप पंजीयक रामकृष्ण सोन केसरिया ने बताया कि सिंचित जमीन को असिंचित बताकर बेचने के 20 मामले सामने आए हैं। इनमें से 2 मामलों में 4 लोगों के खिलाफ प्रकरण दर्ज कराया है।
कलेक्टर साहब के निर्देश पर हमने यहाँ से 22 प्रकरण जो असिंचित जमीन रजिस्ट्री करवाए थे जिन्होंने, उनके जांच के लिए अनुविभागीय अधिकारी राजस्व खाचरोद को उनकी लिस्ट दिए थे। उन्होंने जांच करवाई राजस्व अधिकारियों से, तो उसमें से 20 लोग ऐसे पाए गए जिनकी जमीन जो है, कृषि भूमि जो है मौके पे सिंचित थी, किंतु उन्होंने तथ्य छुपाकर असिंचित में रजिस्ट्री कराई थी। तो ऐसे प्रकरणों में से कलेक्टर साहब के निर्देश के अनुसार 2 लोगों पर एफआईआर दर्ज करवाई गई है और बाकी जो हैं सभी पे प्रकरण दर्ज करके कलेक्टर ऑफ स्टाम्प द्वारा प्रकरण दर्ज करके वसूली की कार्रवाई की जाएगी। अगर इनमें भी अगर ये लोग अगर वसूली जो शुल्क इन्होंने चुकाई नहीं है या चोरी की है, राजस्व हानि पहुंचाई है, उसको भरने में कोताही करते हैं तो इन पर भी FIR दर्ज करने के निर्देश कलेक्टर साहब ने दिए।
जिले में चल रहे ऑटो रिक्शा को परमिट और फिटनेस जारी करने के लिए आरटीओ 2 दिन तक शिविर लगाएगा। यह शिविर शनिवार और रविवार को आरटीओ कार्यालय भरतपुरी में लगाया जाएगा। सुबह 11 से शाम 5 बजे तक शिविर में परमिट और फिटनेस बनाया जाएगा। शहर में लॉ एंड ऑर्डर के लिए एडीएम संतोष टैगोर ने पुलिस अधिकारियों के साथ रेवेन्यू अधिकारियों की ड्यूटी तय कर दी है। यह अफसर 24 दिसंबर से 1 जनवरी तक रोस्टर मुताबिक ड्यूटी करेंगे। बोहरा समाज ने मेडिकल कैंप लगाया। 3 दिनी कैंप के शुभारंभ अवसर पर बड़ी संख्या में समाजजन उपस्थित थे। खाचरोद पुलिस ने अवैध शराब परिवहन के आरोप में 2 लोगों को गिरफ्तार किया है। इनसे 54 लीटर शराब और एक मोटरसाइकिल बरामद की है। भाजपा पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती बूथ स्तर तक मनाएगी। शनिवार को यह कार्यक्रम हर बूथ पर होगा। मंडलों के प्रत्येक अस्पताल में फल बांटे जाएंगे और भाजपा कार्यालय लोक शक्ति में शाम 7 बजे से रात 9 बजे तक कवि सम्मेलन का आयोजन होगा। तो आपने देखा आज का हमारा बुलेटिन। आपको ये बुलेटिन कैसा लगा, अपने सुझाव हमें जरूर पहुंचाएं। और जाने से पहले अभय न्यूज परिवार आप सभी से निवेदन करता है कि मास्क जरूर लगाएं, सामाजिक दूरी का पालन करें और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।